हेलो दोस्तों, आपने कई बार milk powder का यूज़ होते हुए देखा होगा। Milk powder का यूज़ दूध की शॉर्टेज के दौरान चाय कॉफ़ी बनाने के लिए किया जाता है। इसके अलावा आइसक्रीम, कैंडी, ब्रेड्स, बिस्कुट्स, उसके अलावा इंडियन स्वीट्स बनाने के लिए किया जाता है। दोस्तों, इन सभी प्रोडक्ट को बनाने के लिए हम डायरेक्ट दूध का यूज़ भी कर सकते हैं। तो दूध का पाउडर बनाने की क्या ज़रूरत है? आज की इस video में हम जानेंगे कि दूध से दूध पाउडर क्यों बनाया जाता है। दोस्तों, सबसे पहला कारण यह है कि दूध की shlef life बहुत कम होती है। जो ताज़ा दूध होता है वो दो से तीन दिनों में ही खराब हो जाता है। और दूध के खराब होने का जो मुख्य कारण है वो है दूध में मौजूद मॉइस्चर कंटेंट। दूध में लगभग पिचासी से सतासी परसेंट तक पानी होता है। ज़्यादा मॉइस्चर कंटेंट या वाटर एक्टिविटी होने के कारण माइक्रो ऑर्गेनिज्म ज़्यादा अटैक करते हैं और दूध को जल्दी खराब कर देते हैं। इसलिए दूध की ड्राइंग करने से दूध में मौजूद मॉइस्चर कंटेंट कम हो जाता है और milk powder का मॉइस्चर कंटेंट तीन से पाँच परसेंट तक ही रह जाता है। Milk powder की वाटर एक्टिविटी कम होने के कारण माइक्रो ऑर्गेनिजम्स milk powder में सर्वाइव नहीं कर पाते और दूध के मुकाबले milk powder की shlef life बढ़ जाती है। जहाँ दूध दो से तीन दिनों में खराब हो जाता है, वहीं milk powder को एक साल तक स्टोर करके रखा जा सकता है। और दूसरा कारण यह है कि दूध से दूध पाउडर बनाने से दूध की जो वॉल्यूम होती है वो कम हो जाती है और वॉल्यूम कम होने से जो ट्रांसपोर्टेशन और स्टोरेज की जो कॉस्ट होती है वो भी कम हो जाती है। इसका मतलब दूध के मुकाबले दूध पाउडर को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में कम खर्च आता है और स्टोरेज की कॉस्ट भी कम हो जाती है, क्योंकि milk powder स्पेस कम लेगा। साथ में रेफ्रिजरेशन कॉस्ट भी नहीं लगती, क्योंकि दूध को स्टोर करने के लिए जहाँ पर हमें पाँच डिग्री सेल्सियस से कम टेम्परेचर पर रखना जरूरी होता है, वहीं दूध पाउडर को हम नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर भी स्टोर करके रख सकते हैं। इसके साथ ही वॉल्यूम कम होने पर दूध पाउडर की पैकेजिंग कॉस्ट भी दूध के मुकाबले कम हो जाती है। जहाँ दूध को स्टोर करने के लिए बड़े-बड़े मिल्क साइलोज और उसके अलावा बी एम सीज और टैंक्स की जरूरत पड़ती है, वहीं पर milk powder को हम बोरियों के अंदर डालकर एक रूम के अंदर स्टोर करके रख सकते हैं। कमर्शियल milk powder normally 20 kilo की बोरियों में डालकर रखा जाता है। वहीं पर Market milk powders generally एक किलो की पैकेजिंग में उपलब्ध होते हैं। दोस्तों, दूध पाउडर की shlef life ज़्यादा होती है, इसलिए इससे पूरे साल कभी भी यूज़ किया जा सकता है। इसका मतलब milk powder की प्रोडक्शन फ्लश सीजन या लीन सीजन पर निर्भर नहीं करती। दूध से दूध पाउडर बनाकर हम इनडायरेक्टली दूध को लंबे समय तक प्रिजर्व कर रहे हैं, ताकि दूध की प्रोडक्शन कम होने पर हम दूध की जगह पर दूध पाउडर को अल्टरनेट यूज़ कर सकें। ज़रूरत पड़ने पर बड़ी-बड़ी Dairy इंडस्ट्रीज दूध पाउडर को रिकंस्टिट्यूट करके यानी फिर से पानी व फैट मिलाकर दूध बना लेती हैं, ताकि वे डिमांड को पूरी कर सकें। फिर आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि मार्केट में तो अलग-अलग फैट के मिल्क मिलते हैं, क्या milk powder भी अलग-अलग फैट के अकॉर्डिंग मिलते हैं? हाँ मिलते हैं, लेकिन milk powder में सबसे ज़्यादा स्किम milk powder को ही प्रोड्यूस किया जाता है, जो कि कई तरह के प्रोडक्ट बनाने में एक अच्छे एस एन एफ सोर्स का काम करता है। इसके अलावा whole milk powder, cream powder, butter milk powder भी बनाया जाता है। इसके अलावा इंस्टेंट milk powder भी बनाया जाता है, जिसे रिकंस्टिट्यूट करना काफ़ी आसान होता है।
यानी इसे घर पर ही पानी डालकर फिर से दूध को हम मिनटों में तैयार कर सकते हैं। कई राज्यों में मिड डे मील में भी आजकल milk powder प्रोवाइड करवाए जाते हैं, जो कि बच्चों के पोषण विकास में सहायता करते हैं। तो दोस्तों, आपने इस वीडियो के माध्यम से जाना कि दूध से दूध पाउडर क्यों बनाया जाता है और यह जरूरत पड़ने पर दूध की जगह भी ले लेता है, साथ ही कई प्रकार की कॉस्ट को भी कम करता है। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में इसे अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। धन्यवाद।